अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। मैं हूं shagufta फ़हीम और आप देख रहे हैं foodies by shagufta। तो आज हम बनाने लगे हैं vegetable maggi। तो चलें आए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई के अंदर टू टेबल स्पून ऑयल ले लिया है। इसको हम गरम कर लेंगे अच्छी तरह से। ऑयल हमारा यहाँ पर गरम हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे, ये देखिए, ये, ये हरा प्याज जो होता है ना, उसका वाइट पार्ट्स था जिसको मैंने काट के और इसमें यूज़ किया है। यहाँ पर इसको हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे प्याज हमारी अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ़ टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको भी अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये गाजर है, आधी प्याली गाजर, और ये है आधी प्याली बंद गोभी, इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और ये है हरी प्याज, इसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और ये शिमला मिर्च है, ये आधी प्याली शिमला मिर्च है, इसको भी इसमें ऐड कर देंगे। और इन सब चीज़ों को करेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये हाफ़ टी स्पून नमक है, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। और हाफ़ टे हाफ़ टी स्पून ही रेड चिली पाउडर है, वो भी हम इसमें ये देखिए ऐड कर देंगे। और हाफ़ टी स्पून है हल्दी पाउडर, ये भी इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें जाएगा ये देखिए Maggi masala है, ये वन टेबल स्पून Maggi masala, इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसको सब चीज़ों को मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। सब्जियों को हमने ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना, बिल्कुल हमने इनको हल्का सा बस फ्राई करना है। यहाँ पर हम इसमें डालेंगे टू कप पानी और फिर इसको करेंगे अच्छी तरह से मिक्स, क्योंकि हमने सब्जियों को बिल्कुल भी हमने पकाना नहीं है ज़्यादा, नहीं तो उनका कलर भी ख़राब हो जाता है। बस यहाँ पर हम इसको कवर कर देंगे और दो उबाल आने तक का वेट करेंगे। तो यहाँ पे सब्जियों में उबाल आ चुका है, ये देखिए। तो बस हम इसमें ये थोड़ा सा इसको चलाएंगे और अब हम इसमें Maggi ऐड कर देंगे। ये देखिए मैडी Maggi को मैंने तोड़ लिया था दो दो टुकड़ों में। तो बस अब इसको इस तरह से Maggi को इसमें हम सबको डाल देंगे। बस फिर इनको हम सबको डालने के बाद हम इसको बस कवर कर देंगे और दो मिनट तक के लिए इसको हम पकाएंगे। तो यहाँ पे Maggi को पकते हुए दो मिनट हो चुके हैं। तो आए चेक करते हैं। तो ये देखिए Maggi खुल चुकी है, ये देखिए आप। तो बस यहाँ पर हम इसको मिक्स करेंगे और अभी भी इसमें थोड़ा सा पानी बाकी है। तो बस इस पे इसको यहाँ पे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम दोबारा से कवर कर देंगे और दो मिनट के लिए हम इसको दोबारा से पकाएंगे।
तो दो मिनट हो चुके हैं, आइए चेक करते हैं। तो ये देखिए हमारी Maggi बन के रेडी हो गई है, बड़ी कलरफुल। ये देखिए सब्जियों के बड़े ज़बरदस्त कलर आए हैं। बस ये हमारी Maggi इस टाइम बन के बस तैयार हो गई है। बस इस टाइम पे आके अब हम कर देंगे चूल्हा बंद और इसे निकालेंगे डिश में। तो ये देखिए माशाल्लाह से हमारी वेजिटेबल मैक्रो Maggi बन के रेडी है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अगर आज की पसंद आई है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।